हम पढ़ने वाले हैं स्क्वेयर्स ऑफ नंबर। ठीक है, अब स्क्वेयर्स ऑफ नंबर में क्या होता है, हम बोलते हैं कि जैसे मान लो थ्री का स्क्वायर, यानी इसका मतलब थ्री की टू टाइम्स मल्टीप्लाई, ये हो गया नाइन। फोर का स्क्वायर यानी कि फोर की टू टाइम्स मल्टीप्लाई, ये हो गया सिक्सटीन। यानी किसी भी नंबर का स्क्वायर जो होता है वो उसकी टू टाइम्स मल्टीप्लाई है उसी नंबर की, ये हो गया सिक्स ट्वेंटी फाइव। अब हम बात करते हैं perfect square की, कि perfect square क्या होता है। अगर हमें एन का स्क्वायर करने से एम मिलता है, यदि हमें ये पता करना हो कि ये perfect square है या नहीं है, तो हम फैक्टराइजेशन मेथड को यूज़ करते हैं। जैसे कि two zero two five, two thousand twenty five हमें बताना है कि perfect square है या नहीं, तो हम क्या करेंगे, इसका फैक्टराइजेशन कर देंगे। फाइव, फिर फाइव से जाएगा, अब थ्री से, थ्री नाइन जा एंड थ्री थ्री जा, यानी कि अगर इसका हम फैक्टराइजेशन लेंगे तो five into five, three into three into three into three. अगर देखेंगे तो ये भी पेयर में है, ये भी पेयर में है, ये भी पेयर में है, यानी कि हम क्या कह सकते हैं कि अगर हर पेयर से एक एक उठा ले, five three and then three, तो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फिफ्टीन थ्री ज़ा फोर्टी फाइव। सेम ऐसे ही ये और ये, ये भी फोर्टी फाइव, यानी कि forty five multiply by forty five, तो ये क्या हो गया, perfect square हो गया। Perfect square में क्या होगा कि ये जो हम फैक्टराइजेशन करते हैं तो हर पेयर डबल में होगा, एक even नंबर में होगा। जैसे कि थ्री फोर में है, ऐसे काउंट कर लो, या ये देखो सभी पेयर में है, five five three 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 three. तो perfect square पता करने के लिए सिर्फ हमें उसका फैक्टराइजेशन करना है। फैक्टराइजेशन में अगर सारी चीज़ें डबल आती हैं तो हम कह सकते हैं कि ये एक perfect square है। 14,283 एक नंबर दिया हुआ है और कहा गया है कि गिवन नंबर मस्ट डिवाइडेड, किसी नंबर से इसको डिवाइड करना है, बताओ किस नंबर से इसको डिवाइड किया जाए कि perfect square बन जाए। तो जैसे हम पहले कर रहे थे, इसका फैक्टराइजेशन करेंगे 4283।
अब अगर हम इसके फैक्टराइजेशन लिखते हैं तो three into three into three into twenty three into twenty three. अब ये पेयर में है, ये पेयर में है, ये पेयर में नहीं है। तो इस नंबर को अगर हम थ्री से डिवाइड कर देंगे, थ्री से डिवाइड कर देंगे तो ये इन दोनों पेयर में कम्प्लीटली डिवाइड हो जाएगा, कम्प्लीटली ये दो पेयर बनेंगे। तो हम क्या कह सकते हैं, if fourteen thousand two eighty three is divided by three then it becomes a perfect square. किसका बनेगा perfect square of? Perfect square of three into twenty three, यानी कि सिक्सटी नाइन का perfect square बन जाएगा अगर हम इसको थ्री से डिवाइड करते हैं। थ्री से डिवाइड करने के बाद ये नंबर क्या आएगा? थ्री से डिवाइड करने के बाद आएगा four thousand seven hundred sixty one, और जो ये नंबर होगा ये नंबर कंप्लीट perfect square है इस नंबर का। हम अगर वन का square करते हैं तो वन आएगा, टू का square करेंगे फोर आएगा, थ्री का square करेंगे नाइन आएगा, four square sixteen, five square twenty five, six square thirty six, seven square forty nine, eight square sixty four, nine square eighty one, ten square hundred. अब यहाँ पे देखो इसमें जो यूनिट प्लेस जो आता है वो वन आया, four nine six five six nine four one या फिर जीरो, यानी कि यूनिट नंबर पे अगर कुछ आएगा तो या तो वन आएगा या फोर आएगा या नाइन आएगा, फोर नाइन, या फिर सिक्स आएगा या फिर फाइव आ सकता है, फिर वही रिपीट हो रहा है सिक्स नाइन फोर वन और जीरो आ सकता है। इससे क्या पता चला कि वन और नाइन अगर किसी की यूनिट प्लेस पे है और उसका हम square करते हैं तो यूनिट प्लेस पे जो रिजल्ट में नंबर आएगा, यूनिट प्लेस पे जो रिजल्ट आएगा square में वो आएगा वन, क्योंकि वन का square में भी वन आता है और नाइन के square में भी वन आता है। इसी तरह टू और एट इनमें से कोई हो तो फोर आएगा, थ्री और थ्री और सेवन तो नाइन आएगा, थ्री और सेवन हो तो नाइन आएगा, फोर और सिक्स हो तो सिक्स आएगा, और अगर जीरो हो तो यहाँ पे जीरो आएगा। यानी कि अगर नंबर के, ये तो है नंबर के यूनिट प्लेस पे, नंबर यूनिट प्लेस यदि वन और नाइन है तो यूनिट प्लेस पे वन आएगा, टू और एट है तो फोर आएगा, थ्री और सेवन है तो नाइन आएगा, फोर और सिक्स है तो सिक्स आएगा, जीरो है तो जीरो आएगा, और फाइव है तो फाइव आएगा। तो अब हमें फाइनली क्या पता चला कि यूनिट प्लेस पे सिर्फ और सिर्फ ये नंबर आ सकते हैं, इनके अलावा कोई नंबर नहीं आ सकता। देखो इसमें टू, थ्री, सेवन और एट यहाँ पे नहीं है, यानी कि अगर किसी नंबर के लास्ट में टू थ्री सेवन एट आ जाए तो वो नंबर perfect square नहीं होगा। ये चीज़ यहाँ से कंफर्म हो गई है, किसी नंबर के एंड पे अगर टू थ्री सेवन एट इनमें से यूनिट डिजिट आ जाती है तो वो नंबर perfect square नहीं होगा। अगर ये चीज़ें आती हैं तो चांसेस है कि वो perfect square हो। देखो ये हंड्रेड परसेंट नहीं है, वो फिर आपको चेक करना पड़ेगा। इनमें तो आप क्लियर कह सकते हो कि ये नंबर अगर आ गया टू थ्री सेवन एट आ गया तो perfect square है ही नहीं। अगर वन फोर नाइन ये सारी चीज़ें आती हैं, ये चीज़ें अगर आती हैं तो हमें चेक करना है क्योंकि वो perfect square हो सकता है। देयर इज़ पॉसिबिलिटी, इसके अंदर पॉसिबिलिटी है कि वो perfect square हो सकता है, लेकिन यहाँ पे तो पॉसिबिलिटी ही ख़त्म हो जाती है। टू थ्री सेवन एट आ गया तो हम कह सकते हैं कि perfect square नहीं है। तो आपको उस संख्या को देखने से यानी उस नंबर को देखने से ही पता चल जाएगा एक बार। अगर उसके एंड पे टू थ्री सेवन एट है तो हम वहीं पे बोल सकते हैं कि नहीं ये तो perfect square है ही नहीं। A perfect square never ends with zero, और हम कह सकते हैं कि यूनिट प्लेस पे केवल जीरो नहीं आएगा, odd zero ends with odd zero. मान लो जैसे कि टेन है, ये perfect square नहीं है, वहीं पे हंड्रेड है, इसके पीछे even आ गया तो ये perfect square है टेन का। थाउजेंड है, थ्री है, ये perfect square नहीं है। अब देखो टू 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 ये भी नहीं है। अगर यहीं पे एक जीरो और लगा दिया जाए तो ये perfect square हो जाएगा। अगर हमें कभी चेक करना हो जैसे कि थर्टी सिक्स, तो उसमें हमें चेक करना है कि जो पीछे जीरो है वो ओड है या even है। दूसरा क्या चेक करना, उसके आगे जो नंबर है वो नंबर किसी का perfect square है क्या। अगर ये नंबर perfect square है, मान लो हमने ये सिक्स का perfect square है, लेकिन उसके पीछे जीरो जो है वो odd नंबर में है, तो ये नंबर perfect square नहीं होगा। अगर वहीं पे ये चार जीरो हो जाए, यानी फोर जीरो अगर उसके एंड पे है और ये भी even नंबर में आ गई, जो जीरो है वो even नंबर में है और ये perfect square है, तो कंप्लीट नंबर एक perfect square होगा।
नेक्स्ट प्रॉपर्टी है square of even number is always even and square of odd number is always odd. 7 का square 49, 7 odd है, 49 odd है। 11 का square 121, 11 odd है, 121 odd है। 20 का square 400, ये भी even, ये भी even. 144, ये 12 का square है, 12 even, 144 even. हमारे पास ये कुछ perfect squares हैं, मैं जस्ट एग्जांपल के लिए नंबर लिए हैं। अब अगर हम देखते हैं इस 4 को, तो हम क्या लिख सकते हैं कि 3 इंटू वन प्लस वन। हमने 3 के फैक्टर में अगर इसको लिखेंगे, अगर 3 से इसको डिवाइड करेंगे, 3 इंटू थ्री प्लस जीरो, इसको लिखेंगे 3 इंटू फाइव प्लस वन, इसको लिखेंगे 3 into eight plus one, 3 into twelve plus zero, 3 into sixteen plus one, 3 into twenty one plus one, 3 into twenty seven plus zero. यानी कि अगर हम इन नंबर को, ये वाले जो नंबर है, इनको 3 से डिवाइड करते हैं, 3 से डिवाइड करते हैं, तो हर केस में रिमाइंडर, जो हमारा रिमाइंडर आता है वो या तो 1 आएगा, 0, इस केस में 1, इस केस में भी 1, इसमें 0, इसमें 1, इसमें 1, इसमें 0। यानी कि अगर कोई perfect square, देखो ये perfect square है, ये लाइन जो है ये perfect square की है। अगर किसी perfect square को 3 से डिवाइड किया जाए, या तो रिमाइंडर 1 आएगा या रिमाइंडर 0 आएगा। यानी कि रिमाइंडर सिर्फ और सिर्फ perfect square में 1 और 0 आएगा, ये पॉसिबिलिटी है। अगर इनके अलावा, अगर देखो 3 के केस में हम रिमाइंडर देखते हैं तो क्या-क्या रिमाइंडर आ सकता है। जो रिमाइंडर होता है वो इससे लेस ही होगा, यानी 0, 1 और 2। यानी कि अगर किसी केस में 0 रिमाइंडर बचता है या 1 रिमाइंडर बचता है तो there are chances कि वो एक perfect square है। अगर 2 बचा तो चांस ही खत्म है, 2 में हम कह सकते हैं कि perfect square नहीं है, not a perfect square. ये चीज़ यहाँ पे कंफर्म हो जाती है कि अगर किसी नंबर को हम 3 से डिवाइड करके देखते हैं और रिमाइंडर अगर हमारा 2 आ जाए तो वो perfect square नहीं होगा। लेकिन अगर 0 और 1 आता है तो चांसेस है कि वो perfect square होगा।
ऐसे ही अगर हम फोर से इसको डिवाइड करके देखते हैं, ये हमारे perfect squares हैं, अगर हम फोर से डिवाइड करते हैं या तो remainder zero one zero one zero one zero one, ये हमारे रिमाइंडर्स बचे। और फोर के केस में जो पॉसिबल रिमाइंडर्स हैं जीरो वन टू थ्री, इससे लेस जो भी है वो उसके रिमाइंडर होने की पॉसिबिलिटी है। ठीक है, तो ये रिमाइंडर्स हो सकते हैं, पॉसिबल रिमाइंडर्स ये ये हैं। तो जब भी हम किसी perfect square को फोर से डिवाइड करते हैं तो या तो रिमाइंडर जीरो आएगा या फिर वन आएगा। यदि वो टू और थ्री आ गया तो ये वो perfect square नहीं होगा, not a perfect square. अभी हमें क्या पता चला, अगर फोर से हम किसी नंबर को डिवाइड करते हैं और रिमाइंडर जीरो और वन के अलावा यानी कि टू और थ्री अगर आ जाए, रिमाइंडर अगर टू और थ्री आ जाए तो वो perfect square नहीं होगा। अगर जीरो और वन आता है तो हमें चेक करना है और फिर हम कह सकते हैं कि perfect square है या नहीं है। यानी जीरो वन में पॉसिबिलिटी है, हमें चेक करना पड़ेगा। लेकिन अगर टू थ्री आ गया तो हम कंफर्म है कि perfect square नहीं है। एक स्टेटमेंट है कि there is no natural numbers P and Q. इस तरीके से कोई भी पी एंड क्यू नहीं है कि P square is equal to two Q square. हम कहते हैं कि चलो मान लो हम पी हमारा odd number है और क्यू जो है वो even number है। अगर एस इस तरीके से हम एज्यूम करते हैं कि पी odd number है और क्यू even number है, तो पी का square जो आएगा वो भी एक odd number ही आएगा, odd number आएगा, और जो क्यू का square आएगा वो एक even number आएगा। इसका मतलब क्या हुआ, P square is equal to two Q square. तो पी square जो है वो एक odd number है और जो ये है टू भी क्या है even number, क्यू square भी even number, ये even number. क्या ये पॉसिबल है कि odd और even इक्वल हो जाए? नहीं, ये पॉसिबल नहीं है, यानी ये वाली पॉसिबिलिटी हो नहीं सकती। अब अगर हम उल्टा कर दें कि हमने मान लिया पी जो है वो even number है और जो क्यू है वो odd number है, तो पी square जो होगा वो even number होगा, क्यू square जो होगा वो odd number होगा। अब P square is equal to two Q square, ये वाला क्या हो गया, even हो गया, टू इंटू odd number की जब हम करेंगे तो ये नंबर भी even आ गया। Even और even इक्वल हैं, लेकिन यहाँ पे क्या दिक्कत है, अभी इस नंबर की अगर हम बात करें P एक even number है, यानी कि इसका जो फैक्टर है वो टू होगा ही होगा। इस केस में फैक्टर जो होगा वो फोर होगा ही होगा। क्यों? क्योंकि टू का square, जब पी square करेंगे तो फोर उसका फैक्टर होगा ही होगा, यानी P square having a factor हैविंग फैक्टर 4। लेकिन अगर हम क्यू स्क्वायर की बात करते हैं, क्यू स्क्वायर एक ओड नंबर था तो इसमें 2 का फैक्टर नहीं है। अगर ओड नंबर यहाँ पे अगर एक फैक्टर देखें तो सिर्फ और सिर्फ जो इसमें है वो 2 का मल्टीपल है। यहाँ पे हमें क्या पता चला कि जो पी स्क्वायर है वो 2 इंटू ओड नंबर है, लेकिन हम क्या कह रहे हैं, नहीं वो तो 4 होना चाहिए, तो ये पॉसिबिलिटी भी नहीं है। नेक्स्ट हम लेते हैं कि P जो है वो एक ओड नंबर है और Q जो है वो भी ओड नंबर है। अब दोनों के दोनों ओड नंबर हैं तो पी स्क्वायर भी ओड नंबर होगा और क्यू स्क्वायर भी ओड होगा। लेकिन हमारा क्या है, P square is equal to two Q square, ये तो ओड है लेकिन टू इंटू ओड जो है ये even हो जाएगा क्योंकि 2 इसका मल्टीपल हो गया। तो क्या odd is equal to even होगा? नहीं होगा, तो ये वाली पॉसिबिलिटी भी नहीं है। अब लास्ट हमारा बचता है कि P भी even हो और Q भी even हो। अगर P भी even नंबर है और Q भी even नंबर है, एक एग्जांपल से समझो, मान लो दो नंबर है, एक है 4 और एक है 12। अगर 4 12 में हम करते हैं तो देखो अगर 4 दोनों में से कॉमन लेते हैं तो ये तो 4 इंटू वन बनेगा, ये 4 इंटू थ्री बनेगा, यानी किसी ना किसी एक कॉमन मल्टीपल उनमें होगा। 2 का मल्टीपल जो है, क्योंकि दोनों even है तो 2 तो होगा ही होगा, 2 का कोई ना कोई मल्टीपल होगा जो इन दोनों में कॉमन होगा। अभी अगर हम बात करें, अ, 8 और 12 की, तो ये हो गया 4 इंटू टू और ये हो गया 4 इंटू थ्री, यानी कि इसमें 4 के अलावा या तो 2 है या 3 है। अभी देखो इसमें या ये भी even नंबर है, ये भी even नंबर है, ये ओड नंबर है, ये even नंबर है, यानी इस तरह का अगर हम पेयर बनाएंगे तो उसमें एक नंबर या तो दोनों के दोनों ओड होंगे या एक नंबर even होगा और दूसरा नंबर ओड होगा। तो अब अगर दोनों ये even है, P और Q even है, let D is common factor, हमने D को कॉमन फैक्टर मान लिया, D को कॉमन फैक्टर मान लिया तो P बन गया D इंटू एक्स और Q बन गया D इंटू वाई। जहां पे ये X और Y क्या है, X और Y या तो ये दोनों इधर both are odd number और one is even and another is odd number. इस तरीके से ये नंबर हैं कि x और y जो है या तो दोनों के दोनों ओड नंबर होंगे या एक ओड होगा और एक even होगा। अब अगर हम करते हैं p square is equal to two Q square, इसकी जगह हमने डी एक्स का स्क्वायर रखा इसकी जगह हमने डी वाई का Square रखा। अब यहाँ से क्या आ गया, ये आ गया डी Square एक्स Square, ये आ गया two D square Y square. ये डी Square इधर मल्टीप्लाई में, ये डी Square इधर एक उधर जाएगा तो डिवाइड हो जाएगा, तो कैंसिल हो जाएगा। तो एक्स Square हमारे पास क्या आ गया, टू वाई Square. अब एक्स और वाई या तो दोनों ओड होंगे, ओड होंगे तो एक्स का Square ओड हो गया और इधर वाई का Square वो भी ओड हो गया, यानी कि ये क्या आ गया, ये odd number आ गया और इनकी मल्टीप्लाई even number आ गई। ये पॉसिबिलिटी पॉसिबल नहीं है। अब मान लो एक्स ओड है, वाई even है, तो जैसा हमने पहले किया था, इससे पहले वाले केस में किया था, सेम वैसे ही करेंगे तो ये भी पॉसिबल नहीं होगा। और x अगर even है और y odd है तो भी पॉसिबिलिटी नहीं है। यानी कि हमारे पास जो फाइनल रिजल्ट है वो ये है कि दो नंबर p और q अगर है और दोनों का Square एक दूसरे का डबल नहीं हो सकता। नेक्स्ट है यदि n plus one का square minus n square is equal to n plus one plus n. मान लो ये नंबर सात का Square है, ये छः का Square है, तो जो ये होगा ये होगा सेवन प्लस सिक्स, यानी कि आएगा थर्टीन। अगर करेंगे तो फोर्टी नाइन, थर्टी सिक्स और ये आ गया थर्टीन, सेम चीज़ आई, तो यानी कि ये चीज़ प्रूव्ड है। तो हमें क्या पता था, दो कंजिक्यूटिव नंबर उनका Square और उसका हमने डिफरेंस कर दिया, यानी कि एक नंबर एन प्लस वन और एक उसमें से माइनस कर दिया एन Square को, तो वो उन दोनों नंबर के सम के इक्वल होगा। दो कंजिक्यूटिव नंबर होता है आगे पीछे वाले, दो कंजिक्यूटिव नंबर उनके Square को अगर हम सब्ट्रैक्ट करते हैं तो वो उनके सम के इक्वल होगा। हमने एक फॉर्मूला पढ़ा है A square minus B, identity पढ़ी हुई होगी आपने, उसका मतलब क्या था, A plus B into A minus B. अगर उस तरीके से देखोगे तो एन प्लस वन का Square माइनस एन Square, ये ए हो गया और ये बी हो गया। ए यहाँ पे एन प्लस वन है और बी जो है वो एन है, तो क्या आ जाएगा n plus one plus n, ये आ गया। और दूसरे वाले फैक्टर में ए माइनस बी आता है, तो ए की जगह n plus one minus n, n plus का एन माइनस का कट गए, तो यहाँ से आ गया n plus one plus n और यहाँ पे क्या बचा वन, क्या आ गया n plus one plus n. Clear है? यानी दो कंजिक्यूटिव नंबर को और उनका Square अगर हम आपस में सब्ट्रैक्ट करते हैं तो उन दोनों नंबर का एडिशन के इक्वल आएगा। इन दोनों नंबर का सम किया तो आया थर्टीन, वो इसके इक्वल आया। किसी नंबर का Square जो होता है वो उसके sum of First n odd natural numbers. जैसे वन की बात करें, वन का square अगर निकालना है तो इससे पहले sum of sum of one odd natural number, यानी कि वन का सम कितना आया, वन ही आया, तो वन ही आएगा। ऐसे ही अगर हम टू का square करें, इससे पहले जो फर्स्ट ओड नंबर्स कौन कौन से है, वन आया, फिर कौन सा आया, फिर थ्री आया, यानी कि उतने ही नंबर। टू है तो टू फर्स्ट नंबर ले लिया हमने, टू ले लिए तो आ गया फोर। अभी थ्री का square करेंगे तो हमें कितने, तीन ओड नंबर लेने हैं, यानी कि one plus three plus five, ये आ गया कितना, नाइन। ऐसे ही फोर का square, अब हमें फोर क्या लेने हैं, फोर ओड नंबर्स लेने हैं, यानी कि वन थ्री फाइव सेवन, और ये कितना आ गया, सिक्सटीन। जितने का यानी एन का square है तो फर्स्ट उतने ही ओड नंबर का सम अगर हम कर देंगे तो वो इक्वल आएगा। नेक्स्ट प्रॉपर्टी हमारी ये है। नेक्स्ट हम बात करते हैं पाइथागोरन ट्रिपलेट। मान लो तीन नंबर है एम एन ओ, ये तीन नंबर हैं हमारे पास। ये पाइथागोरन ट्रिपलेट होंगे यदि m square plus n square वो ओ के square के इक्वल हो। देखो यहाँ पे ओ और जीरो में कंफ्यूज आओगे, इसलिए हम दूसरी चीज़ें ले लेते हैं, एल एम एन ले लेते हैं। तो जो एल का square है और एम का square, इन दोनों का जो सम होगा वो एन के square के इक्वल होगा। अगर ऐसा है तो हम कह सकते हैं कि ये पाइथागोरन ट्रिपलेट्स हैं। एट, फिफ्टीन और सेवनटीन अगर हमें चेक करना हो क्या ये पाइथागोरन ट्रिपलेट है। एट का square सिक्सटी फोर, यह हो गया टू ट्वेंटी फाइव, इसका square टू ट्वेंटी फाइव और ये आ गया nine eight two eighty nine, और ये किसका square होता है, ये सेवनटीन का square होता है। तो हम क्या कह सकते हैं कि एट का square प्लस फिफ्टीन का square is equal to seventeen का square. तो हम कह सकते हैं कि ये पाइथागोरन ट्रिपलेट्स हैं।